अब हम यह तर्स आएगे कि बेंजनर की उत्पत्ती कैसे हुई है जैसे ता ता उपा से नीचे बनता है और साइड में यह हो गया ता और इसी में यह इस्तिती होती है चाकी इसको बनाते हैं उपर से नीचे और यह पोजिशन है राकी यह बनता है इससाम में और यह पा बनता है यह बनता है उपर से नीचे इस प्रकार से बेंजनरों की बूलता है उत्पत्ती हुई है यह सभी सरल दिखाए है देखाएं सर देखाएं कहलाती है अब हम वक्त रेखाओं को उनकी उत्वत्वत्ति कैसे हुए यह दर्साएंगे जो वक्त रेखाएं कहलाती है जैसे इस गोले को यदि हम क्रास के रूप में काटते हैं तो उपर की तरफ जो है बनता है मां नीचे की तरफ बनता है ना बाजू में यह बाएंवाला ता और इस तरफ बनेगा दाएंवाला ता ता दाहने वाला यह ता बाएंवाला इस प्रकार से यह बनते हैं कि यदि हम इस गोले को प्लस के रूप में डिवाइट करते हैं तो ऊपर की तरफ जो है यह बनता है ला यह ऊपर नीचे से ऊपर ही बनता है और ऊपर से दोनों सकते हैं और यह बक्र रिखा वाला रा यह उपार से नीची बनाए जाता है और साइड में आते हैं सा सा बायवाला इस वीडियो में हमने देखा अक्षरों की पत्ति किस प्रकार हुई है पत्ति के इस्थान को देखकर अक्षरों के संकेत याद करने में आसानी होती है यह फार्मोलों की तरह है आज के लिए इतना ही अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक इस तरोग्राफी की अच्छी तरह प्रेक्टिस कर लिए ताकि आगे आने वाला चैप्टर आपको अच्छी तरह समझ में आ सके यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि बहुत समय आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें झाले प्राइब प्राइब झालें